सीधी तस्वीरे आपको जैपूर के अलबर्ट हॉल से दिखाते हैं जहाँ पर राहुल गांधी पहुँच चुके हैं उनके साथ मंच पर मुख्यमंत्री अशोग घैलोद भी है, सचिन पालेट भी है, सीधी तस्वीरे आपको जैपूर के अलबर्ट हॉल से दिखा रहे हैं राश्ट्रे गान यहाँ पर हो रहा है, सीधी तस्वीरे जैपूर के अलबर्ट हॉल से दिखा रहे है युवा आत्रोश ये रेली तो आपने देखा जैपूर से सीधी दस्वीरे अलबर्ट हॉल से आपको दिखा रहे राश्ट गान्य यहाँ पर हुआ और मंच पर यहाँ पर दिगजों के चेहरे आपको नजर आ रहे हैं और आज की इस एतिहासिक इंतजार यहाँ पर खत्म हो चुका है एलबर्ट हॉल पर राहूल गांधी पहुँच चुके हैं मंच पर आपको नजर आ रहे हैं आज रहूल गांधी जी हिंदुस्तान की आवाज बनकर हमारे बीच में आए राहूल जी आप देख लीजिए राजस्तान की राजदानी जैपूर में जवानी दिवानी के रूप में आपके सामने खड़िये और ये जो दिवाने हैं आज राजस्तान के मुख्यमंत्री असोग गैलोज जी नौजवानों के नेता सचीन पाइलेट जी अविनास पांडे जी विवेक मंसल जी तमाम कॉंग्रेस परिवार हमारे साथ यहां पर है राउल गांधी जी पूरे देश का नौजवान आज दिवाने के रूप में आज जैपूर में खोड़ी हैं और ये उम्मीद कर रहे हैं के नौजवान को राज़ता दिखाने के लिए हंदस्तान की माःएंबेटी के सम्मान के लिए जिन लोगों ने हंदुस्तान की अवाम के साथ ढोका किया आज पूरे देश में बेरोजग देने का वादा किया था आर्थिक मंदी और महंगाई के कारण फेक्ट्रियां बंद हो रही है और मोधी जी और हमिसा जी हिंदुस्तान के लोगों से कह रहे हिंदु मुसल्मान सी किसाई फार्सी जैन लड़ो लेकिन हम किसी को नोकरी नहीं देंगे ये महात्मा गांदी और मोधी और सा के घुटने टिकाकर अमबानी और अडानी जैसे लोगों को सबक सिखाएंगे आज यह जो जैपूर का नोजवान खड़ा है आपके स्वागत में तिरंगा लेकर खड़ा है यह देश तिरंगा लेकर आपके साथ हिंदुस्तान की सरकार को चुनोती देने के ये खड़ा है और आज भगवान ने आपका स्वागत किया ये बरसात करके जवानों जंडे ही लाकर राओल जी को दिखा दो जंडे ही लाकर दिखा दो राओल जी को हम सब राओल गांदी के साथ खड़ें मैं ज़्यादा समय नहीं लूँगा सब लोगों से एक ही बात कहूं एक नारा दूँगा आप सब को मेरे साथ लगाना है वंदे वंदे मैं बोलूँगा राउल जी आगे बढ़ो आप को कि हम तुमारे साथ राउल जी आगे बढ़ो आवाज दिल्ली तक जानी चाहिए मोधी और साह तक राउल जी आगे बढ़ो राउल गांदी संगर्ष करो तन्यवाज जैन